दोस्तों अगर आप भी येवाला एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखना सबसे पहले 800 ग्राम बेकिंग सोडा में एक लिटर विनेगर डाल कर उसे एक घंटे के लिए छोड़ देना फिर उसमें 200 मल पानी मिलाकर लो टेंपरेचर पर गर्म कर लेना फिर उसे एक ग्लास में डाल कर थोड़ी देर के लिए ठंडा होने छोड़ देना अब आप उसमें छरी डालो हाथ डालो या फिर कुछ भी डालो सब कुछ तुरंत बर्फ में बदलने लगेगा ये वाला एक्सपरिमेंट आप अपने घर में भी कर सकते हो बस आप पानी में तेरते बर्फ पर एक धागा रखकर उसे उठा लीजिए चलिए अब बर्फ से पानी उबालना सीखते हैं इसके लिए बस आप बोतल को उल्टा करके उस पर बर्फ रख दीजिए आप देखोगे कि पानी उबलना सुरू हो जाएगा चलिए अब ये वाला एक्सपरिमेंट करते हैं सबसे पहले एक बोतल में पानी भरके उसे दो घंटे कले फ्रिज में छोड़ दीजिए फिर उसे आराम से पोच कर टेवल पर मारिए आप देखेंगे कि पानी जमना शुरू हो जाएगा अब आप ठंडे पानी में वर्फ डालो या फिर वर्फ में ठंडा पानी डालो पानी का हलवार जमना तय है अब आप चैनल को सबस्क्राइब करके इसे भी जमा दो और अपना प्यारा सा नम कॉमेंट में लिख दीजिए